हाट अटाइक में पेन होती है बैठे बैठे पेन होती है अच्छा एंजाइना में कब होता है चलने से पेन होता है रुकने से पेन ठीक हो जाती जब 70-80 ब्लॉकेज हो 70 एक आदमी बोलता है मुझे दौड़ने में दिक्कत है तो कितनी ब्लॉकेज बोलू more than 70 एक बोलता है ब्लॉकेज है कियो है एक प्रसंट अच्छा हाट आथैक धीर धीरे होता यह सदनली हो जाता है कि सदनली जो सदनली अभी का भी हो गया हट ठैक मिन्ट पहले मिल आप 5 मिनट बाद कम हो गया हाट अज़ह हो गही चैसे हो जाता है आपको याद है अब देखिए एक बढ़ एक आदमी heart का patient है, उसको heart attack करना hundred blockage ले जाना है, कितने सल बाकिए अभी उसको दस साल बाकिए है, पता चला 10 मिनिट बाद heart attack हो गया, एक आदमी तो heart का patient ही नहीं हो, उसकी blockage 60 है, 60 पलो τछ है, वो heart का patient में हो जो दोड सकता है अच्छा उसको कितने सा लगेगा भी हाट अटेक करने 60 है 100 जाना है 40 परसेंट बाकी है 20 येर्स बाकी है भी पता चला 20 मिनिट बाद हाट अटेक हो गई कैसे हो जाएगाट येक होजए अपको यहाद एक परदा आपने बतांगे ब्लॉकेज के उपर एक इंब्रेन ब्लॉकी एंब्लपेन इपर पर्जाब सर्कुंद और मेंब्रेन भी ब्रेक है ऐ मेंब्रेन बॉर incapable किर्श करते कर दें किढा होगा मेंब्रेन बस्ट कर जाएगा मेंब्रेन विल रप्चर मेंब्रेन विल स्नाप मेंब्रेन विल बस्ट और जैसे मेंब्रेन बस्ट करेगा क्या होगा यहां से केमिकल यहाएगी और यहां पे खून जा रहा है इस खून में क्या होगा ब्लड केमिकल मिलेगा और केमिकल म अब एक बार बदाईए, हाट अटेक को रोकना कैसे है, आपका दिमाग क्या बोल सकता है, मैं आपको समझाता हूँ, एक एक जामपल सोच लीजे, एक नोट का गड़ी है, नोट का गड़ी समझते हैं, नोट के गड़ी में रवर्बेंड लगा है, मैं हर दिन उसमें नोट ग पटी है, आप बुलिए, एक काम करना कल से नोट गुसाना मत देखना फटेगा नहीं, कि ये काम बात चिक लग रहा है कि नहीं लग रहा है आपको, गुसाना बंद करो, और मैं एक स्टेप और आगे जाता हूँ कि कुछ नोट निकाल लो, कि रवर्बेंड डीला हो जाए, अब फटने का क्या चांस है, एक दम नहीं है, यही बात मैं हार्ट के पेशन को समझाता हूँ, मैं बोता देखो, अभी जहां तक चले गए चले गए, अब आप ब्लॉकेज को बढ़ाओगे, तो एक ना एक दिन हार्ट अटेक होगा, कब होगा हम नहीं जानते हैं, पर कभ गुसाना बंद कर दिया, तो फटने के चांस कम हो जाएगा, और कुछ नोट निकालना चालो कर दिया तो, आपको क्या लगता है, लॉजिकल बात हो रही है कि नहीं, वो जो कारण है ब्लॉकेज का उसको बढ़ाओ, और बोडी में सप्लाई फैट का बंद करो, अब हार्ट रोकने का उपाई, मैंने देखा है, बहुत सारे पेशेंट ये करते नहीं, वो खाना पिना गलत खाते रहते हैं, दवाई यह खाते हैं, कार्डियोलोगिस को पूछ भी लेते हैं, कि डॉक्टर साब, मैं आप से दवाई ले रहा हूं, तो आपके अंडर में हो गया ना, ड बोलता है, कभी हार्ट अटाइक हो जाए, तो आप कहां मिलोगे, मैं अभी ब्लॉकेज बढ़ा रहा हूं, आप सिर्फ हमको बताओ, हार्ट अटाइक के बखत आप, अचा काडियोलोजी भी बड़ा खूस रहता है, बोलता है, मेरा मोबाईल नंबर रखना, जब भी इनफॉर्म करना, और मैं आपको बताओंगा कहां पहुचना है, और मैं भी बहीं पहुचूँगा, फिर आपको बचाने की पूरी कोशिश करूँगा, पर हार्ट अटाइक के बाद, हार्ट अटाइक के पहले करने का पुछ जरृत, आपको क्या लगता है, सही बात हो रहा है, अरे हार्ट अटाइक के पहले ही रोक लो ना, क्या हार्ट अटाइक, और मैंने देखे आजकल ऐसा ही कुछ हो रहा है, एनिवे, आई डोंट वांट आट, अचा एक बाद बताईए, यह जो पेशेंट है, जिसका ब्लॉकेज बढ़ रहा है, यह सब जानता भी नहीं है क काडियोलोजिस्ट के पास जाए, तो उसको बता दिना चाहिए कि नहीं किस लिए ब्लॉकेज हो रहा है, अचा अगर हार्ट के होस्पिटल में आप चले जाएं, तो वो लोग भी यही सब बात करेंगे ना आप से, क्या लगता है, हाँ या ना, वो लोग क्या बात करेंगे उनके पास दो प्लैन हैं, एक है बायपास सरजरिय और एक है अंगियो ब्लास्टी, अच्छा इतनी कॉमन सी बात है ब्लॉकेज का कारन को रोको, वो इसको नहीं बताके बायपास अंगियो प्लास्टी की हों बोल रहे हैं, आपको क्या लगता है? आगे पहले कॉमन बात बताओ फिर तो बाइपास एंजियर एंजियो प्लास्टिक बात करते हैं वो लोग चाहते नहीं है यह सब ज्यादा वो बोलते में हमारी बाइपास की काम अच्छी अच्छा वो लोग कैसे ले जाते होंगे आपको उस तरफ मैं आपको समझाना चाहता हूँ कैसे यह सिस्टम बन गया कि वो बाइपास एंजियो प्लास्टिक के तरफ चले जाते आदमी सीड़ियां चरता है उसको दरद होता है तो कितनी ब्लॉके जो गई असी अच्छा वो बताएगा क्या किसी को सोचता है कि अभी तो मैंने फील किया है अगर घर में जाकर बता दूंगा घर वाले परिसान हो जाएंगे एक तो ऐसे ही वो परिसान इतने सारे कंप्लिकेशन से घर पे और मैं यह भी बता दूं तो जंजट हो जाएगा बताता नहीं है कितने दिन तक नहीं बताता है किर दू चार छे मिने तक को खींसता रहता क्या करता जबढ़िए लेने का काम होता है दीरे धिरे जाओंगा आप सोड़ जाने दो जब दादर चड़ना होता है तो धीरे से चड़ता है समान उठाना होता है नहीं उठाता है पर धीरे धीरे पता चल जाता है एक दिन वाइप बोलता है आप स्पीड में चलिए पेशेंट बोलता मेरे से स्पीड नहीं चला जाता है पोला क्यों बोलता मेरे को यहां धरद होत पिर रुकता हूं ठीक हो जाता है अच्छा उनको कुछ आइडिया लग जाएगा वो एसीजी करके देखते हैं इसमें कुछ नहीं आता है पेशिए बोलता है सर एसीजी में नहीं आएगा आप चला के सीजी लीजे तब आजाएगा उसको मालूम है चलने से दरद होता है तो स्ट्रेस स्ट्रेस कराता है उसमें खराबी आगई अब इसका मतलब क्या हो गया हाट की बिमारी है या नहीं है अल्मूस्ट पक्का हो गया अब काडियोलोजिस्ट क्या बोलते है बोलते देखो आपको हाट की बिमारी हो गई है पेशिए घबडा जाता है बोलते हैं सब क् बोलेंगे उसाब करवा लेना पेशियर इसका मतलब उस अप करा लो बोला है जो भी निकलेगा उसे हमसे करा ले पेशियर बोलता सर और से वही बात कर दो एक काम कर देना मेरा नेहीं आपको बेजा है अच्छ इसका भी कुछ पाइब है ना अच्छ आप आप कहां चले गए नेक्स दे पेशेंट पहुंच गया हाट के हांस्पिटल में कार्डियोलोजिस्ट को बता दिया कि मैं स्पीड लेता हूं मेरे को चाहती में दरद होता है कार्डियोलोजिस्ट को कुछ समझ आ गया क्य उनको बहुत अच्छ से समझ आ गया एक नया पेशेंट आ चुका है आचा वो बुलते नहीं ऐसा वो क्या बोलते मेरे को दौट है यह ब्लॉपेज है या नहीं है अच्छ तो पेशेंट क्या सोचता है कि कुछ निकलेगा तो नहीं डॉक्टर ठीकी बोल रहा है कुछ मिले गई नहीं पेशेंट बोलता सर कोई उपाई है पता चल जाए ब्लॉकेज कितना है काडियोगरफी कर लेते हैं आपको देख लेते हैं यह अचा पेशेंट मान जायेगा नहीं मान जाएगा पेशेंट बोलता सर कोई भी टेस्टो में तयार हूं आप बोलो क्या क्या कराना है पुलते हैं आपको एडमिट करके आपके अंदर एक तार घुसाएंगे और उसमें जान बी जाने की चांस है अच्या पेशन फिर भी नहीं चाहता है कि अधिक अधिर बिना तार घुसाए कुछ कर लेजे के लिजे ना पता करना है ना ब्लॉकष कर लिजे आप काडियोलोजी बोलते हैं एंजियोग्राफी बिना कुछ नहीं पता चलेगा अच्छा एंजियोग्राफी हो जाएगा नहीं हो जाएगा एंजियोग्राफी हो जाता है पेशेंट बोलता है चलो एक बर करा लेते हैं फिर घर जाके सोचेंगे ब्लॉकेज मिल तो जाए देखे कल से सारा खाना पीना बदल दूंगा, walking चालू कर दूंगा, exercise चालू कर दूंगा, एक्दम plan करके angiography में जाता है, कि कल खाली रिपोर्ट लेकर घर जाना है, अच्छा रिपोर्ट में कुछ angiography होने के राद, रिपोर्ट में कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, रिपोर्ट में, एंजिग्राफी में कितनी ब्लॉकेज मिलेगी, 70, 80 हैं, 90, अच्छा जब 80 ब्लॉकेज मिल जाएं, काडियोलोजी सड़नली बदल जाता है, वो बोलते हैं, you are very lucky, patient बोलते हैं, lucky मतलब कुछ भी नहीं मिल आपको, बोला lucky इसलिए कि आप ठीक ताइम में यहा आपका बचने का चांस, बहुत कम है, patient बोलता है, पर हुआ क्या है, 80 परसेंट अलड़ी, finished, बस थोड़ा सही है, you are carrying an atom bomb, अच्छा patient बोलता है, sir, एक काम किजे, आप रिपोर्ट मुझे दे दिजे, मैं घर जाओंगा, बोलते है, घर आप पहुँचेंगे कैसे, उसके पह पहुचेंगे, पहुचेंगे, बहुत सारे लोगों को इता बोलने का जरुवती नहीं हो, तो इमीडेट तैयारी हो जाता है, हाट का सुनते है, इसके मन में असे डर रहता है, उसको जाओ डराने का, पर कभी-कभी patient बोलता है, sir, बहुता है, ब्लॉकेस तो कल भी था, ब्ल परवट भी लेंगे ना, तो हमको पूछ लीजेगा, patient बोलता है, नहीं, sir, मैं तो घर जाओंगा, बोलता है, आप रुकिये, आपके घर वाला सी, मैं पूछता हूँ, अचा, घर वाले बहार कौन-कौन वेट कर रहे होंगे, सारा खांदान वेट कर रहा होगा, वहाँ पर वहाँ बोलती है, कोई चीज का भी कोई भी कंजिशी हमें नहीं करना है, इनको तो बंचाना, अचा, बेटा मानेंगा के नहीं, एक बेटा बड़ा समझदार होता है, बोलता है रॉक्टर को, बोलता है एक बड़ बता है, यह मैंने सुना है, यह कोलेस्टरोल के बज़े से अचा, तब तक और जितने परिवार वाले बोले, नहीं, नहीं, ऑपरेशन होना ही चाहिए, मेरे एक पेशेंट ते बोले, डॉक्र साब, मेरे साथ पूरा ऐसे हुआ, मैं तो खाली एक बड़ टेस्ट करनाने गया था, और उसके बाद ऑपरेशन करके भेजे मेरे को बाब फिर भी हो जाने नहीं दिया, फिर मैंने लास्ट बोला, मैंने बोला, देखो मैं खरने तयार हूँ, पर प्रॉब्लम है, मेरे पर पैसे नहीं है, आप फ्री का कोई ट्रीटमेंट हो तो करवा डालो, तब इनों नहीं बोला कोई प्रॉब्लम नहीं, आप घर चले जाओ, फिर मैं जब घर जाने लगा, तब फिर से बुला यानोने, बोला, अब एक बाद बता हो, ये इतने पैसे, आप कितने दिन में एकथा कर सकते हो, तब मैंने बोला, देखी, मुझे प्रोपर्टी बेज के आना होगा, दो महिना लगेगा, फिर मुझे दो महिना उन्होंने टा इतना होगा है पाद के बाद मैं मैं है पर इक बास नहीं को आप नहीं जाते हो, तो मैं उन्होंपरेशन कर दूं जा कि बदलने का को सिज्छ इसक करो, अइन को मालू में ये एक मॉका है, ऑप्रिशन कर लेते हैं, अप उसके बाद भी उनको यही करना पड़ेगा, मैं जाता हूं हाट के पेशिंस को मैं तीन चीज देखते दिखा हूं एक तो दवाईया है एक बाइपास और एक अंजयोप्लास्टी यह दवाईया मैं आपको एक आपको समझाना चाहता हूं दवाईया क्या काम करती है और अनदर टैन मिनिस आ इल टेखे यह टूब जिसमें चूब चौड़ी हो गई ब्लॉकेज महीं कि यह रह गई चूब चौड़ी हो गई चूब थोड़ा फैल गया फैलते क्या हो गया ब्लड सप्लाई बढ़ गई पेशिंट बोलता है मुझे अब कोई दिककत नहीं है पर यह दवाई का असर रहेंगा आठ गंटे बाद तो आ सब्सक्तर इसमो आइसोडिल, मनो ट्रेट, नाइट्रोफीक, ऐ्लाइट, मोनो शर्विटरेट, नाइट्रोपंटिर, नाइट्रोवी अचुड्रेट, नाइट्रोपनथन, वेसोप्रीन, मोनो स्प्रीन इस तरह की दवाया हम हाँ हट के पेशन को दे देते हैं एनिवे इसके लिए मैं चाहता हूं वो लाइफस्टाइल चेंज करें अपनी ब्लॉकेज को कम करें कि उनको देने की जरुवत पड़े ही नहीं अच्छे ये गोलिया इतनी खाए कि इसके साइट इफेक्स होती है क्या अगर साइड एफेक्ट होती है कॉंस्टिपेशन तो क्वंस्टिपेशन की और गोली दूँगा और एसएडीडी हो जाए तो आसि डीटी की इगोली दूगा नींद ना ये तो लिद रह यह चाहुत यह जानता हूं दवाई आज जरुवत है पर कल दवाई की जरुवत उसका बंदोबस करना बहुत जरूरी है इसके बाद चलते हैं कि एंजिओग्राफी क्या चीज है होस्पिटल में जाते हैं एंजिओग्राफी करते हैं और यह एंजिओग्राफी मुझे पसंद क्यों नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ अजिओग्राफी एंजिओग्राफी एक तार आपके पूरे बाड़ी को स्क्रैच करके हाट तक लेके जाना है यह तार यहां से जो घुसे की वान मीटर वायर इस इंसर्टे इंट इंट बाड़ी तिल इचे तार इस ब्लाइंड प्रसीजिए ब्लाइंड मतलब क्या अब गुसाद हो यह अंदर जाती जाएगी और अगर अटक गई तो वापस खीच के फिर से ट्राई करना होगा मतलब वो अंदर स्क्रैच करे गई ही करेगा पूरे बॉड़ी को स्क्रैच करती है और लिखवा लेते हैं कि अगर हार्ट इटाइक हो गया तो मेरी कोई जम्मेवारी नहीं है और ये पूरे बॉड़ी को ये पंक्चर भी कर सकता है मैंने ऐसे ऐसे पेशेंट देखे हैं कि एंजियोग्राफी के बखित होगी अगराफी में पेर को काटना पड़ा अल्टीमेटली क्योंकि पेर की ट्यूप को डेमेज कर दिया तो अगराफी में नहीं चाहता हूँ और उसके बाद क्या होगा इन एक्यूरेसी अबाट दा रिपोर्ट और उसके बाद प्रेशर फंद काडियोग्राफी मेरे को अमर्जन्सी हो गया बट एमर्जन्सी प्रिसिपिटेट कराया जा सकता है अनिवे यह एंजियोप्लास्टी जो है यह दो अपरेशन, दो चीज़ों लोग करते हैं एक एंजियोप्लास्टी एक बाइपस सज़री मैं एंजियोप्लास्टी दो मुनीट आपको समझाना चाहता हूँ वट इस अजियोप्लास्टी एक स्टेंट लगाते है सुना अपने नाम एक रिंग लगा देते हैं हाट में वट इस दिस? लेक में एक्स्टेंट इस पिछले 20 साल में जो अजियोप्लास्टी है यह बार बार फैल किया और बार इसको सबसेश बताया गया पहले आई थी बिलूनिंग, बिलून अजियोप्लास्टी उसके बाद बहुत रहे तरह के एंजियोप्लास्टी आई और्डिनरी स्टेंट आई, फिर PPT आई, फिर रोटा ब्लेडर आया रेडियो एक्टिव स्टेंट आई, लेजर एंजियोप्लास्टी आई आजकल चल रहा है किर दरग कोटेट स्टेंट पर ये सारे के सारे फेल हुए है क्यों फेल हुए एक बार समझाना चाहता हूँ देखे ये बिलूनिंग क्या चीज़ है या याद है आपको एंजियोग्राफी के बकर तार अंदर घुसाई थी वो कहां तक गई थी हाट तक यहां तक तार आई थी इस तार के ओपर ये बिलून रोता है इस तार को थोड़ा सा धका मारते है कभी-कभी काडियोलोजी तार को अंदर रखके बाहर आ जाते है आके बोलते हैं देखो तार अंदर है बोलो तबी खोल दू आप बोलते हैं चलो खोल दो कितने लगेंगे, दो लाख लगेंगे, दू लाख दे दिया. अब ये तार को ये लोग धका देते हैं थोडा और. तो तार कि ये जो बेलूने ये बीच emerging अभी आ जा जाती है. अभी इस बेलून में पानी डालना होता है. साइड में दब जाएगा उपर कंप्रेस्ट हो जाएगी नीचे कंप्रेस्ट हो जाएगी अच्छे ये बैलून को जब पानी निकाल लेंगे तो क्या होगा बैलून को वहाँ पे दो-चार सेकेंड से जादा नहीं रख सकते हैं कि भी हाट अटाइक हो जाएगी हंडेड हो जाएगी ब्लॉकेज तो बैलून में पानी डाला और सीरिंज से बापस पानी खिंच लिया जैसे पानी खिंच लिया जैसे पानी खिंच बैलून बापस चिप elastic है और जैसे balloon निकाल लिया blockage बापस आने लग गई थोड़े साल बाद यही cardiologist मान गए है ballooning काम की नहीं है पहले claim किया था ballooning एक बार कराओगे जिंदेगी बार चलेगे फिर मान गए काम की नहीं है फिर क्या हो गया फिर हो बोले इसमें stent लगाना होगा what is this strength look at this this is a blockage दिख रहा है आपको yellow color की और इसके अंदर एक balloon डाल दिया आपको दिख रहा है black color का balloon बैलून में पानी डाला तो blockage खाँ चलेगी side में आ गई जब बैलून निकाल लेंगे तो blockage बापस आईगी तो यहां पर spring लगा देते हैं यह spring क्या काम करेगा blockage को आने से रोग देगा आपको समझा रहा है spring का मतलब क्या है अगर spring डाला गया इसका मतलब क्या है कि blockage बापस आ रही थी थी इसका मतलब पहले वाला जो claim था वो गलत था कि ballooning करा लो ठीक रहा इसके बाद यह जो stent लगी stent का एक major problem है कि इसके अंदर से blood जाएगी और foreign body के अंदर blockage बहुत जल्दी होती है यह देखा गया stent में 6 मेना एक साल में सारे block आ जाती वापस और यह जब बापस आने लगी तब इन्होंने थोड़े दिन तक तो बोला नहीं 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 आती है नहीं आती है थोड़े दिन बाद इन्होंने बोला कि नहीं यह stent सो खराब होगी क्योंकि यह ordinary stent है इसमें एक medicated stent देना होगा वो दवाई में डालके spring को निकाल लेंगे अब बहुत बढ़िया हो जाएगा तो drug की coating चल जाएगा आपने देखा है चांदी के गहने में सोने की coating चड़ाते है तो वो spring के उपर coating चड़ा देते है और वो coating चड़ा के लगा दिया पर इसके बाद भी यह foreign body ही रही इसमें वही का वही result आया है अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a re-blockage इसके बाद है bypass surgery एक बहुत बड़ी surgery होती है देखे बाइपस surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ बहुत बड़ा surgery है एक पूरे chest को काटो और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा इसमें आड़ी से कटेगी आड़ी समझते हैं आपने मार्बल फिटिंग के बख़ एक देखा है गोल चक्का लेके घुनते है ऐसा एक लगा के पुरा खुलेगी इसको अंदर से जैक करके इसे कोलेगा अंदर में हाट को रोक के उसमें आपरेशन होगी और हाट को रोकेंगे तो एक मशीन से पूरे बॉड़ी को ब्लड जाएगा इसको बोलते हाट लंग मशीन उसमें कुछ ब्लड डालके उससे चलाना होगा अंद दूरिंग दिस ताइम दॉपरेशन है इस तो टेक प्लेस तो यह ब्लॉकेज के जएके नई ट्यूब लग गई तो क्या हो गया बाइपास हो गया पर यह नई ट्यूब में फिर कभी ब्लॉकेज आएगा कि नहीं आपको क्या लगता है यह नई ट्यूब में फिर से ब्लॉकेज आती है अच्छा आप तो 40 साल बाद ही आएगी ना पिछले बार कितने साल लगी थी आपको याद है देखिए एक वाई का जवाब सोचके देखिए औरिजिनल ट्यूब में कितने साल में ब्लॉकेज होई थी 20 से 40 साल तो कितनी स्पीड रही 2 से 4 परसेंट 6 पर और एंजियो प्लॉस्टी के बाद अगर दो साल में बाफस री ब्लॉकेज होती है तो कितने साल हो गई क्यों बढ़ गया क्योंकि अब औरिजिनल नहीं रहा हमारी बाडि को जब तक औरिजिनल रखो तक अच्छी बात है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी दो दो वाइपस कराई है अंजियो प्लास्टी पांच स्टेंट लगाई है पर मैं जानता हूँ उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा एक बार कर लिया दुसरे बार करा अब तक करा सकता आदमी और मैं जानता हूं बाडी में एक बार कम्पलिकेशन कराना उन के लिए तो चलो बहुत बदा टीम लगेगा हर आदमी के लिए एकती बड़ी टीम नहीं भी लग सकती है और इतना बड़ा उपरेश surrounds नहीं भी कर सकते है ठीक से तो उसके लिए थोड़ा आपको accuracy करना होगा. What is this accuracy, you understand? This is the accuracy. इस picture को आपने देखा है, इसमें accuracy लिखा है. कितना accuracy है, इसका मतलब? मैं आपको समझाता हूँ. ये एक drum है, ये drum में में पानी भरना चाहता हूँ. और इसमें 15 छेद है. आप बताएं, कितनी छेद बंद करने से drum भरेगी? यादे, इस 15 कारण है. अब इसमें से कितने को कंट्रोल करूं कि ये drum भर जाए? सारे को करना होगा. अच्छा, मैं हार्ट के पेशिंट्स को क्या देखता हूँ, उनको कुछ मालूम भी नहीं है इसके बारे में. एक सो बीस नहीं लड़ा हूँ, एक सो चालीस ही रखा हूँ, मैं बुला नहीं चलेगा. मुझे सारे फैक्टर्स एक साथ कंट्रोल चलिये. हाँ, इसके लिए शुगर, बीपी, कोलेस्टरोल, ट्राइगलिसाइड आपसे कम नहीं हो रहा हूँ, मैं दवाई देके कम कर देता हूँ. पर स्मोकिंग आपको पुरही बंद करना होगा. खाने में तेल आपको बंद करना होगा. एक्सरसाइज आपको करना पड़ेगा, ओवरवेट कम करना होगा, खाना पीन में फाइबर जादा डालना होगा. अच्छे, यह सब संभव है क्या लोगों के लिए? यह सिंपल सी बात है, इसको क्यों नहीं कर सकते हैं, क्यों नहीं सिग्रेट बंद कर सकते हैं, क्यों नहीं मीड बंद कर सकते हैं, क्यों नहीं तेल भी, छोड़कि आप अलग तरीके से खाना बना सकते हैं. So all these if you do, there is no problem. Never delays, मैं जानता हूँ, एक और छोटा साथ चीज आपको बताना चाहता हूँ, अभी एक और नहीं जो टेक्नोलोजी आ गई है, आदमी को मैं सोचता था बिना काटे कुछ हो सके, यह मारी कुकिंग की क्लास है, this is a cooking class, मैं हाट के पेशिंस को ट्रेनिंग देता हूँ, this is my dietitian teaching, cooking, zero oil cooking to the patient's wives, मैं हाट के पेशिंस को योगा सिखाता हूँ, मैं बोलता हम कैसे भी करो, योगा करो आप, योगा करने की बहुत जरूरी है, उसके साथ उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कितनी समान उठानी चाहिए, गाड़ी चलानी चाहिए, स्कूटर चलाना चाहिए, ऑफिस जाओ तो क्या प्रिकॉशन लो, दादर चड़ो तो क्या प्रिकॉशन लो, आगे कौन सी योगा करो, कब तक करो, कौन सी मेडिसीन लो, कब तक लो, and for this, हाँ, मैं एक मैगजीन भी निकालता हूँ, इसका नाम है साओल टाइम्स, ये मैगजीन में ह आपको ये मैगजीन आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने, हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में मैगजीन है, और इसके साथ एक छोटा सा और कॉश्चिन यह रखा है, कि यहां पर अगर हम लोग ऐसा कोई कैम करवाएं, so how many people will be interested to join such a camp, एक दिन का या दो दिन का ऐसा कै तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है, जिसका नाम है, पॉकेट गाइड, एक थर्टी रुपी के किताब है, कोई दो घंटा बैट के पढ़ ले, तो जितनी बाते मैंने बताई है, सब इसमें लिख के रखा है, so this book I have brought over here, मेरे खाल से बाकी books तो मैं नहीं ला सकता हूं क्यों hundreds of books are there, तो मैं ये book लाया हूं, कोई को लगता है कि मैं पढ़ना चाहता हूं, और कोई को पढ़ाना चाहता हूं, heart के patient को जरूर पढ़ाई है, 30 rupees की gift होती है, you can give it to anybody and they will learn things from the book, तो ये बहुत जरूरी है, मैं जानता हूं मैं ये magazine पिछले 10 साल से रन करता हूं and it is gone all over the world, मै मैं एक नहीं टेक्निक आपको इसी बहुत बताना चाहता हूं, there is a new machine which has come, which can open the collaterals, देखें को लाइटरल का क्या मतलब है, ये ब्लॉकेज है, बाइपर सजरी में क्या करते हैं, नहीं टूब लगाते हैं, इसमें क्या करते हैं, जो हाट की ये ब्रांच है और ये ब्रांच इसको बलते हैं, इसको पुललाटरल, बैंक में आपने लोण लेते वहे देखा हैं, इसको बलते हैं, को बलते हैं, को लाटरल क्या, कि ये फेल हो जाए तो दूसरा कोई होना चाहिए, तो ये को लाटरल end हमें देखे रखा है, औरीजिनल तो तो धा रही था, अग य यह अगर चालू हो जाए बीना ओपरेशन के तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता और इस इस अज़ निव मशीन, निव टेकनोलोजी विच अज़ गाप देखे हमारे मेडिकल साइंस की टेकनोलोजी बीना काटे वाली टेकनोलोजी है यह देखे यह यह ट्यूबस है जिसमें कोई कोलाटरल्स चालू नहीं है और यह है ट्यूबस के सारे कोलाटरल्स चालू हो गए यह आपको समझा रहा है डिफरेंस दोनों के अंदर यह जो छोटे-छोटे कोलाटरल्स है यह हमारे सब के पास है और एक मशीन से इसको या तो स्पोर्स करके चालू कर सकते है या तो एक मशीन से चालू कर सकते है ये मशीन क्या करती है सोचिए ये जैकेट्स लगा दिया हमने कफ में थाई में बटक्स में और सारे को एक साथ स्क्वीज कर दू तो क्या होगा, इसकी ब्लड कहा जाएगी? बॉडी में ही रहेगी, पर कहा जाएगी? यह हार्ट के तरफ जाके हार्ट के ट्यूबस को धखा देके, प्रेशर देके इसको खोलेगी. ये प्रेशर एक एक गंटे तक एक में इसको हार्ट के संग सिंक्रोनाइज करके दिया जाता है सिंक्रोनाइज मतलब हार्ट जब पंप करे तो मशीन पंप नहीं करता है जब हार्ट पंप करके रिलाइस करने लगे जब पूरे बलड बापस आती है तो वो स्क्वीज करके सारे बलड को इससाथ बेजा जाता है and this goes on ECG feed होती है computer को and this machine we have seen now without bypass surgery आदमी बोलता है मुझे immediate result चेहिए तो without bypass this can work very well तो इसको हम लोग बनते है natural bypass natural bypass समझने है भगवान ने already natural bypass हमें दे के रखी है sportsman चालू करके रखा है तो आप heart के patient हो आप चालू करो आपके पो लेटरल आ गई तो original नहीं भी होगा तो भी काम चल जाएगी और एक मैं जैसे ही हाँ एक और treatment आई है जिसको हम लोग गुनते है bio chemical cleaning ये अभी बहुत अच्छी result आ सकती है कुछ chemical अंदर डाल के blood में उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे kitchen में आपने सुना नाली जाम हो जाए तो क्या करते हैं लोग कुछ chemical डालते हूं अंदर से तो ये chemical की भी treatment आचकल चल रही है बट अभी भी इसका results हर आदमी में same नहीं आता है बट results are still there बहुत सरे ऐसे patient हैं जो 30-40% तक blockage इससे कम हो सकती है never delays मैं समझता हूं मैंने बहुत सारा lecture आपको दे दिया है कोई ने मेरे को बोला था एक बार की doctor साब कभी भी किसी को आदे घंटे से ज्यादा lecture मत दिया कीजिए मैंने बोला क्यों बोला आपने school उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है मैंने बोला क्यों ऐसा बोल रहे हैं बोलता आपने school college में देखा है कभी भी periods 40 minutes ज्यादा नहीं रखते हैं उसमें 5 minutes आने जाने का वेस्टेज गिन लो आदे घंटे ही चलेगा दिमाग मैं बोला पर मैंने देखा है तीवी देखते हो तो दो तीन घंटा देखते हो एक साथ बोलता है नहीं वो interesting हो तो देखते हैं तो मैं जानता हूँ आप हमारे साथ बैठे हैं दो घंटे के लिए और आपको जरूर interesting लगा होगा मैं फिर से धन्यबाद देना चाहता हूँ ये hall को arrange जी लोग ने किया उनको स्री माफतलाल जी को जिन्नोंने आपके लिए ये lecture कराय है और अगर अगर अपको लेक्चर अच्छा लगा तो उनके लिए फिर से एक बार करता हूँ और मेरी बंबई में जुहू में एक क्लिनिक भी है जहां पे हर वकर डॉक्टर है और ये मशीने वगरे भी है तो आपको अगर कभी कोई जरूरत पड़े तो आप हमारी किताबे जरूर पढ़ियेगा और ये छोटी वाली किताब भी पढ़ियेगा अगर आपके और मुर्त आपके लिए नहीं कि अड光 में ग्ली सराइड करें वाली कियों हो पढ़िये और प्रमुपल ऐगरे में चौन में ब्रूर ऑइड़ करें करिश ओध मंगारी बहीं है कर अथ और आप अचा ही नहीं पर एलकोहल से अच्छाई होती है जब्णायर प्रिख भी आश एजडियल बढ़ जाती है तो हाट के पेशिएंट क आचा आते मालो मैं भूले है एजडियल की बात करो ट्राइगलेज़ थाड की बात ना करो अड़े मैं कैसे बात ना करूँ एक चीज अच्छा एक खराब है ना तुम्हें दोनों को भी बात करूँ गाना अच्छा एक ही मैं आपको गिनाता हूं, एक तो एलकोहल से स्टॉमक खराब हो जाता है, ओ लीवर खराब होता है, इसको कुन्त है सिरोसिस अडेलीवर. अच्छे, एलकोहल से नर्वस सिस्टम खराब होती है. आपने सुनाएं, एलकोहल पीके, एक्सिडेंट करके लोगों को मार डाला लोगोंने, सुनाएं साथ, तो एलकोहल से पैसे भी खराब होते हैं, आपको मालूँ है क्या, अच्छा, एलकोहल से एडिक्शन होता है, इडिक्शन मतलब क्या है, जिसको एलकोहल पीने की आदत जिन्दगी में एक बार पिया पहले बार, फिर महीने में एक बार पिया, फिर हफ्ते में एक बार पिया, फिर हफ्ते में तीन बार पिया, फिर धीरे अब हर दिन पीने का आदत हो गया है, तो कौन गैरंटी दे सकता है आप उसी एडिक्शन में नहीं जाओ, एलकोहल में प बच्चा दो ही काम करता है, या तो पापा के तरह पीना चालू करता है, या तो पापा को जिंदे की वर नफरत करता है, क्योंकि उसको अलकॉल या तो पसंद हो जाएगा, तो पीना चालू कर देगा, वो भी बिगड़ेगा, अच्छा मेरे को कभी-कभी लोग बोलते हैं, सर पर मैंने देख़ा काडियोलोजिस्ट बोलते हैं थोड़ा बहुत पिया करो मैंने बोला अच्छे काम करना उस चाडियोलोजिस्ट को जाकर पूछना सर यह अच्छी चीज है क्या बोला इहाँ, अच्छी चीज है तक नहीं प्यार शोचना कि अपने बेटे को और अपने बीबी को पिलाना चालू किया क्या हर दिन बोलता नहीं मेरा बेटा पिये का तो निकाल दूँगा घर से अच्छा अपने बेटे को घर से निकाल दूगा पिने से और हमको आप बोल रहे हो पियो आपको क्या लगता है, लोजिक बहुत अच्छी है कि खराब है, कोई भी काडियोलोजिस्ट को यहाँ लगा के बोलने बोली है, कि हाँ अलकॉल बहुत अच्छी चीज है, मैं अपने बच्छों को पिलाओंगा, अपनी वाइप को पिलाओंगा, तब तो मैं मान जाओं, कोई काडियोलोजिस तदियार्ट पर पैशेंट के लिए घुज देना समझते हैं गुज देना ब्राइब करना समझते हैं ब्राइब होने से बहुत काम होजाता है तो पेशेंट को पर आइब दे रखते हैं कि पेशेंट बोलेगा डॉक्टर मेरा बहुत बड़ी हा है सारा चीज अलाओ कर देता है, but very bad, alcohol is never good for the heart. Yeah, any more questions? Garlic. Garlic. मैंने कुश्चिन यह पर लिख के रखा है, can I take, कुछ frequently asked questions लिखा है, can I take garlic? Garlic हाट के लिए अच्छा है. Garlic हाट के लिए अच्छा है, पर नेसेसरी नहीं है, जो नहीं खाता है, उसको ही खाना होगा. ऐसे हज्जारों फूड है, जो हाट के लिए अच्छा है, so you can take any of these food. पर एक आदमी मेरे को बोला, सिर्फ garlic हाट मेरा blockage ठीक होगा के नहीं, मैं बोला, नहीं, जितने खराब बाले आईटे में सब बंद करने होगे, जितने अच्छी वाली सब चालू करनी होगी, तो ऐसा नहीं कि garlic is a panacea, पर garlic is definitely good, cholesterol को कम करता है. यह, yes ma'am, CT angiography बंबई में बहुत सरे जगे, मेरे खाल से कम से कम 20 मशीने लग गई है, हम जहां करवाते हैं वो चित्रा करके हैं, दादर में, तो यह CT angiography का लिए आपको अगर address चाहिए, हमारी क्लिनिक का address आपके पास है already, you call them up, they will give you the details, okay? Sir, what is good cholesterol and what if you have, you know, in the range of good cholesterol is higher than the normal range, so how does it affect the heart and what is it? See, good cholesterol is, good cholesterol को good क्यों बोला जाता है, it goes to the blockage, picks up the cholesterol and takes it out, so good cholesterol, if you can increase it, it is wonderful, we want more than 40, so good cholesterol बढ़ाने का कोसिस करिये, और इसके लिए बजार में नहीं मिलता है, अब हमको यह नहीं बोल सकते हैं, 2 kg मेरे लिए मंगवा दीजे, good cholesterol आपकी body बनाएगी अगर आप खाना पीना ठीक र Hare Krishna, this is Dr. Anuj here, I have done lot of your patients, I have done echoes of those patients at Chitra Scan, and let me tell you I am a cardiologist and I really loved your lecture, it is an amazing talk that you give, and I pray that we do something together with all the malpractice, I am very much aware of what is going on, and